sales का फनल कैसे डिजाइन किया जाए ताकि हम ये जो फनल है ना, ये एक्चुअल फनल है, एक्सपेक्टेड कस्टमर हमारे कौन हो, 40-50 सेल करने के लिए दो ढाई लाख लीड, यस, क्योंकि कई बार जब आपका डिजायर्ड sales का रिजल्ट आपके हाथ में होगा।
Metas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आप लोग ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि किसी भी बिजनेस की सक्सेस उसकी सेल पर डिपेंड करती है और सेल इस बात पर डिपेंड करती है कि आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी क्या है। यदि बेहतर मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होगी तभी आप बेहतर सेल कर पाएंगे। लेकिन कई बार यह भी देखा गया है कि एक मैन्युफैक्चरर या ट्रेडर या होलसेलर या बिजनेस ओनर बहुत अच्छी मार्केटिंग करता है, उसके बाद भी sales की लीड जो जनरेट होती हैं उसका कन्वर्जन रेशो उतना हाई नहीं होता जितना हाई होना चाहिए। उसके पीछे कारण क्या है, तो ध्यान से इस बात को समझिएगा। अगर आप अपने बिजनेस में sales funnel को डिजाइन करना चाहते हैं ना, तो sales funnel को डिजाइन करने के साथ-साथ आपको और कुछ महत्वपूर्ण कदम हैं जिन पर आपको स्टेप पर ध्यान देना होगा। नंबर पहली बात कि अगर आप अपने बिजनेस में sales को बूम करना चाहते हैं तो सबसे पहला जो काम आपको करना है ना, वो क्या करना है कि आप ये देखें कि आपका कंज्यूमर जो उस प्रोडक्ट या उस सर्विस को खरीदने वाला है, क्या आपने उसके लिए कोई ऐसा एक्सपीरियंस सेंटर बनाया है जहां पर वो उस प्रोडक्ट या उस सर्विस को आके एक्सपीरियंस कर सके। आप देखिए, अमेजोन है, फ्लिपकार्ट है, ये जो वेबसाइट्स हैं ये कई बार अपने कंज्यूमर को, क्योंकि यहाँ प्रोडक्ट तो डायरेक्ट है नहीं, वेबसाइट ही एक सर्विस है। अब इस सर्विस प्रोवाइड कैसे करते हैं कि जब आप फर्स्ट टाइम हमारी वेबसाइट से बाय करेंगे तो आप अपने एक्सपीरियंस के बाद हमें रेटिंग करेंगे तो हम आपको हंड्रेड रुपी, टू हंड्रेड रुपी एक तरह से बोनस देंगे या फर्स्ट टाइम का एक डिस्काउंट देंगे। जैसे ओला उबर है, ये क्या कहते हैं कि अगर आप हमारी फर्स्ट राइड लेते हैं तो फर्स्ट राइड पर आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, है ना। तो ये क्या करते हैं कि अपने कंज्यूमर को अट्रैक्ट करते हैं कि आप आओ हमारी चीज़ को एक्सपीरियंस करो, या अगर आपके पास सर्विस के अलावा प्रोडक्ट है तो आप अपने एक्सपीरियंस सेंटर पर अपने कस्टमर को इनवाइट करें ताकि वो कस्टमर जब आपके सर्विस सेंटर पर आए, आपके एक्सपीरियंस सेंटर पर आए, आपके आउटलेट पर आए, आपके शोरूम पर आए, आपके बिजनेस प्लेस पर आए, तो वहां एक्सपीरियंस कर सके उस तरह के प्रोडक्ट को। और जब प्रोडक्ट को एक्सपीरियंस करेगा तो वो एक्सपीरियंस के आधार पर माइंड मेकअप करेगा कि उसको प्रोडक्ट खरीदना है या नहीं। तो आपके पास एक एक्सपीरियंस सेंटर होना चाहिए, चाहे वो वर्चुअल एक्सपीरियंस सेंटर हो, चाहे वो ऑफलाइन एक्सपीरियंस सेंटर हो। उसके बाद कंसल्टेशन। अभी कई बार क्या है कि कोई कस्टमर किसी प्रोडक्ट को खरीदना चाहता है, लेकिन प्रोडक्ट से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन एंड क्वेरीज उसके मन में होते हैं, तो उन क्वेश्चन एंड क्वेरीज को केवल तभी सॉल्व किया जा सकता है जब हम कस्टमर को राइट तरीके से कंसल्टिंग करें कि उस प्रोडक्ट से क्या बेनिफिट है, प्रोडक्ट से क्या फायदे होने वाले हैं, प्रोडक्ट लेने के बाद उसकी क्या सेविंग होने वाली है, क्या कन्वीनियंस उसको होने वाली है। तो यहाँ पर ज़रूरी है कि जब कस्टमर आपका एक्सपीरियंस सेंटर देख ले या ऑनलाइन एक्सपीरियंस कर ले तो आप उसको कंसल्ट करें, क्योंकि आपके पास वो लीड होगी। उसके बाद डेमोस्ट्रेशन। कई बार क्या होता है कि कस्टमर हमारे एक्सपीरियंस सेंटर पर तो आया लेकिन प्रोडक्ट को वो डेमोस्ट्रेट नहीं कर पाया। कई बार क्या होता है कि कस्टमर आपके सर्विस सेंटर पर नहीं आता, वो इनवाइट करता है कि आप हमारे घर पर आएँ या आप हमारी फैक्ट्री में आएँ या आप हमारे ऑफिस में आके डेमोस्ट्रेट करें। तो आपके पास डेमोस्ट्रेशन की फैसिलिटी भी होनी चाहिए। मतलब या तो एक्सपीरियंस सेंटर हो जहां कस्टमर जाके एक्सपीरियंस कर सके, या वेब बेस्ड ऑनलाइन एक्सपीरियंस कर सके और उसके बाद आपसे कंसल्ट कर सके कि भाई इस प्रोडक्ट या सर्विस को मैं बेहतर तरीके से कैसे यूज़ कर सकता हूं या क्या वैल्यू एडिशन मेरे लाइफ में होने वाले इस प्रोडक्ट को यूज़ करने के बाद। उसके बाद डेमोस्ट्रेशन, कई बार जब कस्टमर आपके पास नहीं आएगा तो आप जाके डेमोस्ट्रेट करेंगे। उसके बाद क्या है, डेमोस्ट्रेशन भी हो गया, कंसल्टिंग भी हो गई, एक्सपीरियंस भी हो गया, अवेलेबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी, ये दो महत्वपूर्ण तथ्य हैं किसी भी बिजनेस में sales को बूम करने के लिए। पहली चीज, जो प्रोडक्ट या सर्विस आप देने वाले हैं वो कस्टमर के लिए हमेशा अवेलेबल रहे। अफोर्डेबिलिटी, उसका प्राइस ऐसा हो कि कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में कोई दूसरा व्यक्ति उस तरह का प्राइस ना दे रहा हो, तभी वो प्रोडक्ट अफोर्डेबिलिटी का प्रोडक्ट माना जाएगा और कस्टमर की जो लीड है वो sales में कन्वर्ट होगी। जनरली जब हम sales funnel बनाते हैं ना, तो हम इस पिरामिड का इस्तेमाल करते हैं, इस ट्रैक को हम देखते हैं कि भाई कितनी मार्केटिंग एंड एडवर्टीजमेंट हमने की है, और मार्केटिंग एडवर्टीजमेंट करने के बाद हमारे पास बहुत सारी लीड जनरेट हुई हैं। जैसे मान लीजिए हम मॉडुलर किचन का काम करते हैं तो फेसबुक के जरिए, लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम और India Mart, Trade India, Exporter India, Google ad, YouTube, इसके माध्यम से हम बहुत ज़्यादा मार्केटिंग करते हैं। या हमारे मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव फील्ड में जाते हैं जो प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर को बताते हैं। उससे क्या होता है, उससे हमारे पास लीड जनरेट होती है कि कौन-कौन से ऐसे क्लाइंट हैं जो उस तरह के प्रोडक्ट या सर्विसेज को लेने के लिए इंटरेस्टेड हैं। जब इंटरेस्टेड क्लाइंट की लीड मिल जाती है ना, तो वो कहलाते हैं prospective client. Number of lead कई बार बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन जब उन कस्टमर से बात करते हैं तो पता लगता है कि इनमें से कुछ ऐसे कस्टमर हैं जो हमारे प्रोस्पेक्ट्स हैं। हमें लगता है कि ये वो क्लाइंट्स हैं जिनसे हम, जिनसे हम डील कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट या सर्विस को दे सकते हैं। उसके बाद जब इनसे बातचीत करते हैं ना, तो इनमें से कई कस्टमर ऐसे होते हैं जिनकी डिज़ायर या जिनकी रिक्वायरमेंट हमारे प्रोडक्ट से पूरी नहीं हो रही है। काफ़ी सारे कस्टमर हैं जिनको हमारे प्रोडक्ट पसंद आते हैं, तो एक्सपेक्टेड कस्टमर की एक लिस्ट निकलती है कि भाई ये वो लोग हैं। जैसे मान लीजिए 2000 लोग हमारे थे प्रोस्पेक्टिव, तो उसमें से 300 लोग निकले जो एक्सपेक्टेड कस्टमर हमारे हो सकते हैं। और जब एक्सपेक्टेड कस्टमर को हम रेगुलर फॉलोअप में लेके आते हैं तो वहां से आते हैं वो लोग जो इंटेंट टू बाय हैं, मतलब प्रोडक्ट खरीदने के लिए लगभग तैयार हैं, जिनकी इच्छा है प्रोडक्ट खरीदने के लिए। उसके बाद जब रेगुलर फॉलो करते हैं तो कुछ क्लाइंट्स इंस्टेंट, देखिए तीन तरह की लीड होती है, मैंने आपको पहले भी बताया था, हॉट, वार्म एंड कोल्ड। अब जो कोल्ड लीड है वो यहाँ से चलना शुरू हुई, चलते चलते वो वार्म लीड तक पहुंची और उसके बाद वो हॉट लीड में कन्वर्ट हुई। लेकिन सारी के सारी हॉट लीड भी कन्वर्ट नहीं होती हैं। इंटेंट टू बाय में से कौन से आ गए, अंडर पाइपलाइन, जिसको हम रेगुलर फॉलो करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं और फाइनली sales का कन्वर्जन हमारा निकल जाता है। इसको अगर हमें कैलकुलेशन के माध्यम से लेना, जनरली किसी भी बिजनेस में लगभग तीन चार परसेंट से लेके आठ दस परसेंट तक का कन्वर्जन का रेशो होता है। जैसे आपने दस हज़ार लोगों तक अपनी इंफॉर्मेशन पहुंचाई तो उसमें से एक हज़ार लीड हमारे पास जनरेट होंगी। उस एक हज़ार लीड में से प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट हमारे लगभग सौ डेढ़ सौ होंगे। उनमें से एक्सपेक्टेड जब हम बात करेंगे तो कुछ एक्सपेक्टेशन के हिसाब से हमारे प्रोडक्ट के साथ डील नहीं करेंगे। तो मान लीजिए यहाँ पर आकर वो रह जाता है दस। दस लोगों को हम रेगुलर फॉलो करते रहेंगे, फॉलो करते रहेंगे, फॉलो करते रहेंगे, तो उनमें से तीन से पाँच डील्स हमारी इजीली कन्वर्ट हो जाएंगी। तो इतनी लीड जनरेट करने के बाद हमारे पास जो कन्वर्जन आया ना, वो तीन से पाँच परसेंट का आया। अगर हम इस तरीके से करेंगे ना तो हम कभी भी अपनी कॉस्ट को मीटअप नहीं कर पाएंगे। अब ज़रूरी है ये बात समझना कि sales का फनल कैसे डिज़ाइन किया जाए ताकि हम हमारी डिज़ायर्ड रिजल्ट ऑफ sale है ना वो अचीव कर पाएँ। चलिए इस बात को मैं दूसरे तरीके से बताता हूँ। ये जो फनल है ना, ये एक्चुअल फनल है जिसकी कैलकुलेशन हम रिवर्स पॉइंट ऑफ व्यू से लगाते हैं। हम कैलकुलेशन sale से करना शुरू करते हैं कि हमें कितनी sales चाहिए, कितना परसेंटेज ऑफ कन्वर्जन है लीड्स का, जिसकी वजह से हम ये डिसाइड कर पाएँ कि कितनी sales एंड मार्केटिंग के लिए हमें प्रमोशन करनी है, एडवर्टाइजमेंट करनी है, मार्केटिंग करनी है। तो मान लीजिए आप अपने बिजनेस में अपने ऑपरेटिंग कॉस्ट को मीटअप करने के साथ साथ प्रॉफिट जनरेट करने के लिए आपको तीस से पचास sale चाहिए। ये आपकी फाइनल sales का टारगेट है और हमें ये पता है कि तीन से पाँच परसेंट रेशो कन्वर्जन में आता है। इसका मतलब हमारे पाइपलाइन में एक हज़ार लीड्स होनी चाहिए, मतलब एक हज़ार लोग इंटेंट टू बाय हमें शो करें। जब हज़ार लोग इंटेंट टू बाय शो करेंगे तो उसका तीन से पाँच परसेंट, तीस से पचास लीड हमारी कन्वर्ट होने वाली है। ये सीधा सीधा फार्मूला हमें पता है। उसके बाद अगर एक हज़ार लोग इंटेंट टू बाय तक आएँ तो हमारे पास उसका बीस परसेंट, मतलब बीस परसेंट निकल के आना चाहिए एक हज़ार। एक्सपेक्टेड कस्टमर कितने होने चाहिए? लगभग पाँच हज़ार। पाँच हज़ार लोग ऐसे हों जो हमारे प्रोडक्ट में इंटरेस्ट शो कर रहे हैं और उसके बाद उन्होंने खरीदने का प्रयास किया है, तो वो कितना है? Twenty percent. अब पाँच हज़ार लोगों की लीड तक पहुंचने से पहले हमें प्रोस्पेक्टिव लोग डिजाइन करें, करने पड़ेंगे और ये मान लेते हैं कि वो दस परसेंट ही था, तो हमारे प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट तक पहुंचने के लिए हमारे पास जो लीड्स आनी चाहिए वो लगभग पचास हज़ार होनी चाहिए। इसी का दस परसेंट प्रोस्पेक्टिव कस्टमर हमारे बनने वाले हैं। इसका मतलब जब हम लीड जनरेट करेंगे ना तो हमारे पास दो से ढाई लाख लीड आनी चाहिए। इसका मतलब हमें मार्केटिंग में इतना बजट इन्वॉल्व करना है कि जिसमें दो से ढाई लाख लीड हमारी जनरेट हों। दो ढाई लाख लीड, फ्रेंड्स आपको लग रहा होगा ना कि सर तीस पैंतीस या तीस चालीस पचास sale करने के लिए दो ढाई लाख लीड, यस, क्योंकि कई बार जब डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए लीड जनरेशन करते हैं ना तो वो लीड का कन्वर्जन रेशो बहुत छोटा होता है, वो इसी फनल के अकॉर्डिंग चलता है। तो इसीलिए रिवर्स कैलकुलेशन करनी चाहिए कि कितनी sale हमें चाहिए, कितने लोग अंडर पाइपलाइन और इंटेंट टू बाय हों, एक्सपेक्टेड कस्टमर हमारे कौन हो, प्रपोज्ड कितनी लीड्स हमारे पास हों, प्रपोज्ड और एक्सपेक्टेड कितने लोग हों, लीड जनरेट कितनी हो और इतनी लीड जनरेट करने के लिए कितना मार्केटिंग बजट हम लगाएं।
जब इस रिवर्स कैलकुलेशन से आप सारी चीजों को करेंगे तो आपका डिजायर्ड sales का रिजल्ट आपके हाथ में होगा। ये बिजनेस टू बिजनेस परसेंटेज ना वेरी करता है, लेकिन राइट कैलकुलेशन करने का तरीका क्या है कि आपको sales टारगेट क्या चाहिए इसको कैलकुलेट करें और इसी के हिसाब से एक्सपीरियंस के आधार पर रिवर्स कैलकुलेशन करें तो आप सही नंबर ऑफ लीड तक पहुंच पाएंगे। आपको पता लगेगा टोटल लीड जनरेशन कितना होना चाहिए, उसकी राइट मार्केटिंग कैसे होनी चाहिए। इन सभी चीजों के लिए मैंने अपने बिजनेस एक्सपीरियंस के आधार पर आपके लिए कोर्स डेवलप किया है, that is R O P E, result oriented programme for entrepreneur. किस तरह से एक एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेस में नेक्स्ट लेवल पहुंच सके। आप जानते हैं कि मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम लोग स्टेनलेस स्टील मॉडुलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम हैं। कैसे एक स्मॉल स्केल बिजनेस को मैंने लार्ज स्केल बिजनेस तक मैं लेके गया, उसकी पूरी की पूरी स्ट्रेटेजी, पूरी की पूरी रणनीति, काम करने का तरीका, वो सब कुछ मैं आपको सिखाता हूं R O P E ROPE, result oriented programme for entrepreneurship में। रोप का अगला बिजनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम कब, कहां और किस शहर में है, इसकी जानकारी के लिए बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर कॉल करें। इसीलिए हम सभी एंटरप्रेन्योर मिलकर कहते हैं कि रोप है तो होप है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।